एंड डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है anticoagulants और इस video में हम लोग anticoagulants का introduction, उसका classification, उसके कुछ इंपॉर्टेंट एजेंट्स के स्ट्रक्चर्स, उनके यूजेस के साथ ही साथ warfarin जो एजेंट है उसका सिंथेसिस जो है वो आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं anticoagulants की। जैसे हमने पिछले video में कोगुलेंट्स के बारे में बताया था, वो एजेंट जो कि ब्लड कोगुलेशन करने में मदद करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, कोगुलेंट्स। तो उसका जस्ट अपोजिट वो एजेंट जो कि कोगुलेशन, ब्लड कोगुलेशन या ब्लड क्लॉटिंग को रोकते हैं या उसको डिले करते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, anticoagulants. कहने का मतलब जो ब्लड कोगुलेशन का जो टाइम है आपके शरीर का नॉर्मल, उसको क्या करेंगे, ये इंक्रीज करेंगे ताकि ब्लड क्लॉटिंग जो है वो प्रिवेंट हो, वो रुके। और ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि कई बार जो है हम इन्हें ब्लड थिनर्स के रूप में भी जानते हैं anticoagulants को। ये ट्रीटमेंट में यूज किए जा सकते हैं, प्रिवेंशन में यूज़ कर सकते हैं और रिड्यूस करते हैं रिस्क ऑफ ब्लड क्लॉट। जब कभी आपके शरीर के अंदर कुछ ऐसी जगहों पर ब्लड क्लॉट्स बन रहे हैं और वो ट्रेवल करते हैं to the vital organs of the body, और वहाँ पर जा कर के जो वाइटल ऑर्गन्स हैं उनके साथ उनकी फंक्शनिंग को क्या करते हैं, बिगाड़ते हैं या उनको रिस्क करते हैं कि वाइटल ऑर्गन्स फेल हो जाए। उस कंडीशन में हम लोग anticoagulants देते हैं और जो कि कोगुलेशन की प्रक्रिया को रोकेगा या जो ब्लड क्लॉट बन रहे हैं उनको क्या करेगा, नहीं बनने देगा, जिससे जो है वाइटल ऑर्गन्स बच जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे एजेंट्स को हम क्या कहते हैं, anticoagulants. अब बात करते हैं इसके classification की। तो जो anticoagulants हैं वो दो तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं जनरली। एक तो हमारे इन इन विट्रो anticoagulants और दूसरे इन वीवो। इन विट्रो आप लोग को मालूम है, इन विट्रो मतलब जब शरीर के बाहर और इन वीवो मतलब जब शरीर के अंदर। कहने का मतलब ये वो anticoagulants हैं जो कि हम लोग ब्लड अगर हमने शरीर से बाहर निकाला, हम स्टडी करना चाहते हैं उसके ऊपर या उसे कुछ देर के लिए हम सुरक्षित रखना चाहते हैं और उसमें क्लॉटिंग ना हो, उस समय हम लोग इनका प्रयोग करते हैं। जैसे हिपैरिन है, सोडियम ऑक्सिलेट है, सोडियम सिट्रेट है, इनको हम लोग डाल करके ब्लड को काफ़ी समय तक कोगुलेशन होने से उसको या क्लॉटिंग होने से उसको क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं शरीर के बाहर, ठीक है, स्टडी वगैरह करने के लिए। और जो इन वीवो है, यानी जब आप आपके शरीर के अंदर हम चाहते हैं कि कोगुलेशन ना हो या ब्लड क्लॉटिंग को हम लोग डिले कर पाएँ, उस कंडीशंस में हम लोगों को दो तरीके से हो सकते हैं। वो एक हो सकते हैं इंजेक्टेबल्स जो कि इंजेक्शन के द्वारा लिए जा सकते हैं, और दूसरे ओरल anticoagulants जो कि ओरल रूट के द्वारा लिए जाते हैं। ठीक है, तो इंजेक्टेबल्स के एग्जाम्पल्स हैं जैसे हिपैरिन, नॉड्रिपिन और डेल्ट्रापिन, ये सब हैं। इसमें भी सबसे ज़्यादा जो हिपैरिन है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है as injectable anticoagulant. Now oral anticoagulants की अगर बात करें तो इसके दो फर्दर classification है बहुत ही ज़्यादा फेमस। एक है हमारा काउमेरिन डेरिवेटिव्स, दूसरे हैं हमारे इंडेडाइऑन्स डेरिवेटिव्स। तो इंडेडाइऑन्स डेरिवेटिव्स के कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि फेनिडाइऑन, एसिनडाइऑन और ब्रोमिनडाइऑन या क्लोरोडाइऑन, इत, इत, कई सारे इस तरीके से हो सकते हैं। और यहाँ इसका structure अगर आप देखें तो इंडेडाइऑन्स का एक जनरल structure है जहाँ पर ये जो आर लिखा हुआ है इसी को हम बदलते हैं। अगर हम लोग इसको फिनाइल ग्रुप के साथ लगाते हैं यानी कि बेंजीन रिंग सिंपल, तो फेनिडाइऑन बोलते हैं इसको। अगर हम लोग यहाँ पर आ, क्या नाम है, बेंजीन रिंग के साथ साथ C O C S three group लगा देंगे इस आर पे टोटल, तो ये क्या बन जाएगा, एन एसिडाइऑन बनेगा। ब्रोमोडाइऑन बनेगा तो ब्रोमोबें, ब्रोमोबेंजीन यहाँ पे लगाएंगे, और डाइफेनाडाइऑन लगेगा तो सी ओ सी एच ग्रुप जो है वो तो लगेगा, यहाँ पे उल्टा लग रहा है, सी ओ सी एच ग्रुप लग रहा है जिसके ऊपर दो फिनाइल रिंग जो है वो लगी होंगी, ठीक है। तो ये आ, इनके स्ट्रक्चर्स मिलेंगे आपको। जो हमारी इंपॉर्टेंट क्लास है काउमेरिन डेरिवेटिव्स की, उसका सबसे इंपॉर्टेंट जो एजेंट है that is known as warfarin, और इसी से रिलेटेड बहुत सारे और ड्रग्स जो हैं वो बाद में आई, ठीक है। इनका भी जनरल structure कुछ इस प्रकार का है, जहाँ पर हमको एक फोर हाइड्रोक्सी, जिस नंबरिंग हम लोग इस तरह करेंगे तो one two three and four, four number पे क्या लगा हुआ है हाइड्रोक्सी, और इस पूरे रिंग सिस्टम को हम क्या कहते हैं, काउमेरिन। तो फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन डेरिवेटिव्स भी बोलते हैं इनको। और इसके ऊपर यहाँ पर जो आपको चीज़ दिखाई दे रही है ये जनरली जो है एक रिंग सिस्टम है, और इस रिंग सिस्टम को जोड़ने के लिए यहाँ पर एक जो है साइड चेन जो है वो भी लगी हुई है। इस रिंग सिस्टम पे बदलाव करके, जैसे कि अगर हम लोग warfarin का एग्जांपल लें तो यहाँ पे सिंपल बेंजीन रिंग है। अगर हम लोग का, काउमेकोर का एग्जांपल लें तो यहाँ पे बेंजीन रिंग के साथ क्या है, सी एल है। एनरोकाउमेरोल की बात करें तो यहाँ पे नाइट्रोबेंजीन है, और मतलब आर की जगह एन ओ टू है। और फेनरोकोमन की बात करें तो यहाँ पे फिर से क्या दिखेगा आपको, फिनिल फिनाइल रिंग ही दिखेगा, यानी यहाँ पर एच हाइड्रो हाइड्रोजन होगा, ठीक है। और ये जो आर वन आप देख रहे हैं इसको हम लोग बदल सकते हैं। आर वन हमको C H two C O C H three मिल रहा है, यानी कि एक ketone group acetone group type का मिल रहा है, वो कहाँ में मिल रहा है, warfarin के केस में, और इसी तरीके से इन तीनों में। लेकिन फेनरोपिक फेनरोकोपन में यहाँ पर हमको एल्किल चेन दिखाई दे रही है, यानी कि कीटोन ना होकर के एल्किल चेन भी हो सकता है, स्मॉल एल्किल चेन है, दो कार्बन की चेन, इथाइल इथाइलिन ग्रुप जो है वो यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। तभी हमें क्या मिल रहे हैं, पोटेंट कंपाउंड मिल रहा है। अब हम anticoagulants के सबसे important agent that is warfarin का structure और उसकी सिंथेसिस को समझेंगे। तो जो मैंने पहले ही कहा कि जो warfarin है वो एंटीकोगुलेंट एजेंट है और ये एंटी विटामिन के एक्टिविटी शो करते हैं, यानी विटामिन के डिपेंडेंट जो फैक्टर्स हैं, ब्लड फैक्टर्स जिनके बारे में हमने पिछले video में डिस्कस किया था, उनके आप कह सकते हैं रिडक्शन में या उनके आ, क्या नाम है एक्टिवेशन को करने के लिए विटामिन के की जरूरत पड़ती है। और warfarin हमारा विटामिन के की एक्टिविटी के अगेंस्ट काम करता है, यानी कि एंटागोनिस्ट के तरीके से उसके लिए काम करता है। नेक्स्ट, अगर हम इसके structure की बात करें तो हमने पहले ही कहा आपसे it is a four hydroxy coumarin derivative. लेकिन अगर हम इसके structure को थोड़ा ध्यान से देखें और इसके आईयूपीएसी नेम को ध्यान से देखें तो हमें दो चीज़ें बिल्कुल क्लियरली दिखाई दे रही हैं। पहला चीज़ तो यहाँ पर हमको एक जो है काउमेरिन रिंग दिख रही है। इस काउमेरिन रिंग यानी this carbon sorry this phenyl ring और ये जो आपका लैक्टोन रिंग है, इन दोनों को एक साथ जब लेते हैं तो इससे हम काउमेरिन या क्रोमिन रिंग जो है क्रोमी क्रोमिन रिंग भी बोलते हैं, एम ई एन ई वहाँ पे वर्ड यूज़ करते हैं, क्रोमीन, ठीक है। और इसके जो चौथे पोजीशन पे है, दिस इट इज़ एक्टिविटी क्या नाम है, enhancing position which is generally यहाँ पे हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा होता है, दैट इज़ फोर हाइड्रोक्सी। तो ये चौथे नंबर पे लगा हुआ है इसके, इसीलिए हम क्या कह रहे हैं इसे फोर हाइड्रोक्सी। और इसके तीसरे कार्बन पे ये पूरी एक साइड चेन है। इस साइड चेन को अगर आप ध्यान से देखिए तो ये one two three four, four carbon की चेन है, इसीलिए हमने यहाँ पे ब्यूटाइल वर्ड यूज़ किया है। इस ब्यूटाइल वाली चेन के तीसरे कार्बन पे ऑक्सो है, इसलिए यहाँ पर ऑक्सो है, यानी किसी डबल बॉन्ड हो, कीटोन रिंग है, और सॉरी कीटोन क्या नाम है, ग्रुप है। और इसी के पहले कार्बन पे, इस चेन के पहले कार्बन पे एक फिनाइल रिंग भी लगा हुआ है, इसलिए वन फिनाइल वर्ड यहाँ पर यूज हुआ है, ठीक है। तो ये तीन कहाँ है, ये तीन किसके लिए बोल रहा है, ये फोर और तीन जो ये पहले लिखा हुआ है ये किसके लिए लिखा हुआ है, हमारे कौमेरिन रिंग या क्रोमीन रिंग के लिए। और इस क्रोमीन रिंग के दूसरे नंबर पर क्या लगा हुआ है, ऑक्सो ग्रुप लगा हुआ है। क्रोमीन रिंग में जनरली ऑक्सो ग्रुप नहीं होता, और अगर हम लोग इसमें ऑक्सो ग्रुप लिखते हैं तो हम इसे हम क्या कहते हैं, कौमेरिन बोलते हैं, बस यही अंतर थोड़ा सा है। तो दूसरे नंबर पे यहाँ पे ऑक्सो ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए टू ओन या कीटोन है, इसलिए टू ओन हम लोग यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है। तो आप इसके structure को तो समझ गए कि दो पार्ट हैं, एक तो हमारा रिंग सिस्टम और उसके साथ एक साइड चेन, साइड चेन के पहले कार्बन पे फिनाइल रिंग और दूसरे सॉरी तीसरे कार्बन पे यहाँ पर क्या है, कीटोन ग्रुप है, ऑक्सो ग्रुप है, ठीक। इसीलिए इसका नाम four hydroxy three three oxo one phenyl butyl chromene two one one जो है वो लिखें। अब इसकी सिंथेसिस की बात करें तो जैसा इसके दो structure हमको दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए इसके स्टेप दो स्टेप में हम लोग इसकी सिंथेसिस करेंगे। फर्स्ट स्टेप में हमको ये फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन रिंग चाहिए और सेकंड स्टेप में हम लोग ये बेंजोलेक्टोन जो है, इसको बेंजोलेक्टोन बोल सकते हैं, उसको हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे। तो ये सिंपल अगर आप इसको देखिए तो इसकी Mechanism के साथ हम इसको भी सिंथेसिस देखेंगे। और ये एक सिंपल Michael addition वाली रिएक्शन है। यहाँ पर जो Mechanism है वो Michael addition का है सेकंड स्टेप में, जहाँ पे बेंजोलेक्टोन जो ये रिंग सॉरी साइड चेन दिख रही है वो इस रिंग सिस्टम पे क्या करेगी, जुड़ेगी। तो स्टेप वन फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन बनाने के लिए हमको जो स्टार्टिंग मटेरियल चाहिए वो चाहिए मिथाइल सैलिसिलेट और एसिटिक एनहाइड्राइड। अब आपको कहना होगा मिथाइल सैलिसिलेट क्या है। आप सभी को याद होगा जब आप लोग एस्प्रिन पढ़ रहे थे तो आप सभी ने सैलिसिलिक एसिड देखा था, जहां पर OH ग्रुप है बेंजीन रिंग के ऊपर और नेक्स्ट कार्बन पे जो ऑर्थो पोजीशन है वहां पे COOH ग्रुप होता है। H को अगर हम लोग रिप्लेस कर दें मिथाइल ग्रुप के साथ तो उसे हम क्या कहेंगे, मिथाइल सैलिसिलेट, ठीक है। अब मिथाइल सैलिसिलेट की रिएक्शन किसके साथ करानी है, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ। अगर आप सबको मालूम है एसिटिक एनहाइड्राइड लेना है तो सिंपल क्या हो रहा होगा, एसाइलेशन होगा। कहाँ पे होगा ये भी देखना जरूरी है, ठीक है। एसाइल ग्रुप जो है वो जुड़ेगा, कैसे जुड़ेगा आइए देख लें। ये जो हाइड्रोजन है, अगर ये हाइड्रोजन जो है हम लोग जो है क्या करें, ट्रांसफ़र कर दें इस ऑक्सीजन के पास, ठीक है, तो ये OH बन जाएगा और ये बॉन्ड यहाँ से क्या होगा, ब्रेक होगा। जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये COCH3 जो ग्रुप है वो कहाँ जाएगा, हमारे इस ऑक्सीजन के पास, ठीक। तो इस COCH3 ग्रुप को इस ऑक्सीजन को दे दीजिए, हाइड्रोजन इनको दे दीजिए, ये अपने आप निकल जाएंगे। क्या निकलेगा यहाँ पे, ये देखिए CH3COOH, ठीक, ये यहाँ से क्या निकलेगा, CH3COOH बाहर निकल जाएगा और ये COCH3 यहाँ पर जुड़ेगा। तो जब जुड़ेगा तो हमें क्या मिलेगा, पहले हम बना लें।
देखिए ये हो गई हमारी बेंजीन रिंग और इस बेंजीन रिंग पे इस कार्बन पे C O O C H three, ये पहले से ही है, इसको हमको बिल्कुल नहीं छेड़ना, इसको ऐसे ही लिख दीजिए। और ये जो अभी अभी आपने ग्रुप जोड़ा, यहाँ पे ऑक्सीजन पहले से ही था, ऑक्सीजन को हमने रिप्लेस किया नहीं, ऑक्सीजन, और इस ऑक्सीजन के साथ हमको क्या मिल रहा है, सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक, और सी एच थ्री। तो इस सी एच थ्री को भी हम लोग थोड़ा सा खोल के लिख लेते हैं, सी एच टू और एच, ठीक है, इसका एच अलग लिख लिया हमने, सी एच थ्री का एच अलग लिख लिया, क्यों? क्योंकि ताकि हम नेक्स्ट स्टेप में इसको लिख पाएँ। अगर इसका नाम आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, it is acetyl methyl salicylate, ठीक है, एसिटाइल ग्रुप आ गया और मिथाइल ग्रुप है ही और सैलिसिलेट है ही, ठीक। अब इसमें देखिए नेक्स्ट स्टेप में अब क्या होना है, यहाँ पे हम लोगों को साइकिलाइजेशन करना है। साइकिलाइजेशन करने के लिए हम लोग जो है सिंपल इसको थोड़ा सा गर्म करेंगे हाई टेम्परेचर पे, इट इज़ अराउंड दो सौ पाँच डिग्री, दो सौ पाँच डिग्री सेल्सियस पे सोडियम की प्रेजेंस में अगर आप इसको गर्म करेंगे तो क्या होगा, साइक्लाइजेशन होगा, ठीक। साइक्लाइजेशन मतलब साइकिल बनेगी। साइकिल कैसे बनेगी, अब ये बड़ा, बड़ा प्रश्न है कि साइकिल कैसे बनेगी। अब आप देखिएगा, मैं बहुत ही आसान से भी आपको दिखाऊंगा कि साइकिल यहाँ पर किस प्रकार से बनने वाली है। देखिए ये मैंने जो एच अलग लिखा था, यहीं से सारी कहानी होने वाली है। ये एच जो है वो अगर हम लोग ट्रांसफ़र करें किसके पास, इस ऑक्सीजन के पास, ठीक, तो ये बॉन्ड यहाँ से क्या होगा, ब्रेक होगा, C H three O H यानी मिथेनॉल जो है बाहर निकलेगा। Now this C H two will attach with C double bond O, क्योंकि यहाँ की एक वैलेंसी बनेगी, अगर ये ओ सी एच थ्री यहाँ से निकलेगा तो इसके पास क्या बनेगी, एक वैलेंसी, और यहाँ से हाइड्रोजन आपने निकाल दिया है तो यहाँ पर भी क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, हमको यहाँ पे भी चार्ज मिलेगा, यहाँ पे चार्ज मिलेगा, अपोजिट चार्जेस दोनों एक साथ जुड़ेंगे, ये सी एच टू इस सी डबल बॉन्ड ओ के साथ क्या जुड़ेगा और हमको क्या मिल जाएगी, एक साइकिल्ड प्रोडक्ट, यानी एक साइक्लाइजेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए इसको बना लेते हैं। देखिए ये थी हमारी बेंजीन रिंग, देखिए किस प्रकार से बन रहा है, मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। ये यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ था तो इसको सी डबल बॉन्ड ओ ही लिख देते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। और ये यहाँ पे क्या था, ओ था, ठीक। ये ओ किसके साथ जुड़ा हुआ था, सी डबल बॉन्ड ओ के साथ, तो सी डबल बॉन्ड ओ के साथ ही जुड़ा है। ये अब किसके साथ जुड़ा हुआ था, सी एच टू, ठीक, ये सी एच टू और ये सी एच टू इस सी एच टू के साथ क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। क्या बन गई, ये सी एच टू को हमने इस सी डबल बॉन्ड ओ वाले कार्बन के साथ क्या जोड़ दिया, कार्बन कार्बन के साथ जोड़ा तो हमको क्या मिल गया, साइक्लाइजेशन। और ये जो साइक्लाइजेशन हुआ है आप इसको बोल सकते हैं एक इंटरमीडिएट बना, which is you can say that coumarin ही है, बट ये क्या है, uh, यहाँ पर uh, दूसरे कार्बन पे, दैट इज वन, दूसरे कार्बन पे तो ऑक्सो ग्रुप है ही, चौथे कार्बन पे भी क्या मिल रहा है हमको, ऑक्सो ग्रुप मिल रहा है, तो हम इसको बोल सकते हैं फोर ऑक्सो कॉमेरिन। तो ये जो आपके सामने जो साइक्लाइजेशन हुआ, ये जब हो रहा था तो इसके साथ यहाँ से क्या निकला, C H three O H, methanol जो है वो बाहर निकला। नाउ नेक्स्ट, इसको ध्यान से देखिएगा, ये हमारे कॉमेरिन रिंग जैसा कुछ है हो रहा है, लेकिन अभी ये पूरा है नहीं। आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ये दो फॉर्म्स में पाया जाता है, यानी कि टॉटोमराइजेशन यहाँ पर होती है। क्या होती है? टॉटोमराइजेशन। टोटोमराइजेशन क्या होती है भाई? टॉटोमराइजेशन है कि जब एक, एक से दो फॉर्म में कन्वर्ट हो, यानी कि अगर आप इस हाइड्रोजन को इस ऑक्सीजन के पास दे दें ऐसे में, तो ये डबल बॉन्ड क्या होगा, ये शिफ्ट हो जाएगा कहाँ, कार्बन और कार्बन के बीच में, तो इनकी वैलेंसी पूरी होगी, ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन के पास जाएगा, तो हमको क्या मिलेगा, ये एक क्या है, आ, कह सकते हैं आप कीटो फॉर्म है, ठीक है, और ये इनॉल फॉर्म में क्या हो जाएगा, अपने कन्वर्ट हो जाएगा। तो कन्वर्ट कर देते हैं, ये बना हमारा बेंजीन रिंग, इसके ऊपर ये जो सी डबल बॉन्ड ओ था अब सिंगल बॉन्ड रहेगा, और इसके ऊपर क्या जाएगा, हाइड्रोजन, इस कार्बन से हाइड्रोजन चला गया। यहाँ पे अब क्या है, सी एच है, सी एच टू था पहले, अभी क्या है, सी एच, ये सी एच जिस सी से जुड़ा हुआ है वहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है, और ये दोनों किससे जुड़े हुए हैं, ऑक्सीजन से। क्या बन गया ये आपका, और सॉरी यहाँ पे क्या आ जाएगा, जब यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ से ये डबल बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा कहाँ पे, इन दोनों के बीच में, यहाँ क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड। ये आपका क्या बन गया जो आपको चाहिए था, that is four hydroxy coumarin. ठीक, आप ये चाहें तो सॉरी काउमेरिन, कुछ, आ, कुछ जगहों पे हम लोग देखते हैं अगर सोडियम का प्रयोग किया है तो यहाँ पे सो एन ए और फिर एच सी एल के साथ रिएक्ट करा करके भी फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन में उसको कन्वर्ट किया जा सकता है, लेकिन टॉटोमेरिज्म के द्वारा भी हम लोग फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। नाउ अब चलते हैं हम लोग सेकेंड स्टेप की तरफ, जो कि है हमारा Michael addition. ठीक है, स्टेप टू, स्टेप टू में हम लोग क्या करेंगे, Michael addition या फिर Michael reaction भी बोल सकते हैं। Michael रिएक्शन, रिएक्शन में क्या होगा, ये जो हमारा काउमेरिन है, ये काउमेरिन हमारे बेंजल, बेंजल लैक्टोन, बेंजल लैक्टोन के साथ क्या करेंगे हम लोग, in the presence of base इसकी रिएक्शन कराएंगे। आइए सबसे पहले हम लोग क्या ले लें, अपना ये जो हमारे पास काउमेरिन है उसको ले लेते हैं। अब मैं इसको कार्बन नहीं दिख रहा हूँ, अब हम लोग सीधे लिखेंगे इसको इस प्रकार से, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, वही है, और यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन और ओ एच, सॉरी ओ एच है। ठीक, अब इस कार्बन के पास जो हाइड्रोजन था जिसको भी हमने लिखा था यहाँ पे सी एच, इसके ऊपर अटैक करेगा जब आप एन ए ओ एच लेंगे। ठीक है, आपने एन ए ओ एच लिया, ठीक है, बेस के प्रेजेंस में इस रिएक्शन कराना है, तो यहाँ से ओ एच आएगा, दैट ओ एच, ये जो ओ एच है वो क्या करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा इस हाइड्रोजन के ऊपर, और इसको अपने साथ लेकर के निकल जाएगा। क्या बनाएगा, H two O, H two O यहाँ से बाहर निकलेगा। जब एच टू ओ यहाँ से बाहर निकलेगा तो इस कार्बन के ऊपर क्या आएगा, निगेटिव चार्ज। तो ये कुछ इस प्रकार से हमको दिखाई देगा, जैसा कि मैं अब लिख रहा हूँ ताकि आपको मैकेनिज्म समझने में दिक्कत ना आए। तो ये हो गया हमारा डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ये ओ एच है। चाहे तो आप ये भी कर सकते हैं कि इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, निगेटिव चार्ज। ठीक, अब ये निगेटिव चार्ज आइटम जो है वो हमारे किसके साथ अटैक करेगा, जो हमारे पास है that is ये हमारा बेंजीन रिंग लगाई हमने यहाँ पे, इस कार्बन पे एक हाइड्रोजन भी है, double bond C H single bond C double bond O C H three, चार कार्बन की चेन थी, this is known as benzalactone. ठीक, तो बेंजालेक्टोन हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे ले लिया, और ये बेंजालेक्टोन के ऊपर अब देखिए किस प्रकार से अटैक होने वाला है। ये निगेटिव चार्ज आयन जो है वो देख रहा है यहाँ पे डबल बॉन्ड दिख रहा है, तो इस कार्बन पे क्या करेगा, अटैक करेगा ताकि ये यहाँ पे जुड़ पाए। अगर ये आपका देख रहे हैं, जब ये इस कार्बन ये इस कार्बन के साथ यहाँ पे इस रिंग के साथ अगर बॉन्ड बनाएगा तो ये जो डबल बॉन्ड है it will be shifted between this carbon and this carbon, and फिर ये वाला बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक होगा, कार्बन के ऊपर क्या, सॉरी ऑक्सीजन के ऊपर क्या आएगा, निगेटिव चार्ज, एक इंटरमीडिएट बनेगा जहाँ पर का इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या हमें मिलेगा, निगेटिव चार्ज। तो आइए बना लेते हैं जैसा कि अभी आपने लिखा। ठीक, तो ये हो गया हमारा बेंजीन रिंग, उसके ऊपर हमने क्या लगाया, अपना जो भी कुछ था जैसे था वैसे रहने देते हैं इसको। यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे OH ग्रुप, और इस पे अब ये जुड़ेगा। ठीक है, तो इसको आप जोड़ लेते हैं, इसको आप जोड़ लीजिए। ये है हमारा, इसके साथ क्या जुड़ा, ये कार्बन जुड़ा, इस पे ये हाइड्रोजन है, यहाँ पे क्या थी, बेंजीन रिंग थी, जोड़ लीजिए। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है हमें, सिंगल बॉन्ड सी एच, ठीक, यहाँ पे क्या दिख रहा है, सी, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे अब क्या दिखेगा, डबल बॉन्ड, क्योंकि ये लिफ्ट शिफ्ट हुआ है। ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, और यहाँ पे क्या मिलेगा हमको, सी एच थ्री, जो था पहले वैसे के वैसे। नेक्स्ट, ये एक मैंने कहा इंटरमीडिएट बन रहा है। ये इंटरमीडिएट बनने का मतलब ये है कि ये ज़्यादा देर तक स्टेबल नहीं रहेगा, वापस से ये निगेटिव चार्ज जो है वो ट्रांसफर होगा कहाँ पे, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, और जब ये ऐसा होगा तो ये जो आपका डबल बॉन्ड था वो कहाँ ब्रेक होगा, इस कार्बन के ऊपर। ठीक, तब यहाँ पे क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, ये चार्ज जो है दोनों के बीच में क्या होता रहेगा, शिफ्ट होता रहेगा। तो कार्बन के ऊपर जब निगेटिव चार्ज है उसी समय जो आपने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे पानी बनाया था, दैट वाटर मॉलिक्यूल, वो आएगा, दैट वाटर मॉलिक्यूल एच, मैं पूरी मैकेनिज्म के साथ बता दे रहा हूँ ताकि आपको समझने में दिक्कत ना आए। ये जो है एच के ऊपर ये कार्बन क्या करेगा, अटैक करेगा, बिकॉज यहाँ पे निगेटिव चार्ज है, तो ये कार्बन क्या करेगा, इस यहाँ से वापस अपना हाइड्रोजन ले लेगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा और ये OH यहाँ से वापस चला जाएगा, जो कि सोडियम के साथ मिलकर के वापस से NaOH बना लेगा। जो भी आपने कैटलिस्ट डाला था वो आपको वापस मिल जाएगा। ठीक, तो अब यहाँ से क्या होगा कि ये कन्वर्ट हो जाएंगे। आइए कन्वर्ट कर लेते हैं इनको। ये हो गया हमारा आ, वही जो था पहले बेंजोलेक्टोन रिंग, ये हो गई, ठीक। और इस पे क्या था, ओ एच था, यहाँ डबल बॉन्ड, और इससे जुड़ा हुआ है हमारा ये सी एच, इस सी एच के ऊपर क्या लगा हुआ है, हमारी बेंजीन रिंग, और इसके साथ हमारे पास क्या है, कार्बन है। ये कार्बन और ये कार्बन के बीच में अब सिंगल बॉन्ड, बिकॉज यहाँ पर जो है ये टूटा था बॉन्ड, और इस पे एक हाइड्रोजन पहले था, एक हाइड्रोजन इसने अभी और ले लिया, सी एच टू हो गया ये, ठीक। और यहाँ पे जब ये अपना ले लेगा तो आपने कहा था ना ये ट्रांसफर होगा, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड, तो ये कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड और सी एच थ्री, और ये तो था ही, ठीक। तो आपको क्या मिल गई, ये आपकी ड्रग जिसका नाम है warfarin, ठीक। तो ये था synthesis of warfarin. एक बार आप फिर से देख सकते हैं, आसान तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा, कई जगहों पे लिखा नहीं है, समझ में नहीं आ रहा था कि क्या होता है, इसलिए मैंने कहा थोड़ा सा Mechanism के साथ चलें, नहीं तो आप सीधे भी लिख सकते हैं कि जो मिथाइल सैलिसिलेट है वो अटैक करेगा किसके ऊपर, एसिटिक एनहाइड्राइड के ऊपर। घबराने की जरूरत नहीं है, आराम से देखिएगा, हो जाएगा। ये यहाँ से ब्रेक करेगा, जब ये हाइड्रोजन हम ट्रांसफ़र करेंगे इस ऑक्सीजन के पास तो यहाँ से क्या निकलेगा, C S three C O H बाहर निकलेगा, और C O C S three group जो है वो इस ऑक्सीजन पे जुड़ जाएगा और हमें मिलेगा acetyl, this is acetyl group, this is methyl group and this is salicylate, acetyl methyl salicylate. Now cyclization हम करेंगे हाई टेम्परेचर पे, जीरो दो सौ पाँच डिग्री सेल्सियस पे सोडियम के प्रेजेंस में। तो ये यहाँ से हाइड्रोजन जो है इस ऑक्सीजन को अगर हम दे दें तो ये C O sorry C S three O H निकल जाएगा, ये सी एच टू जो है वो इस कार्बन पे जुड़ जाएगा और हमको क्या मिलेगी, एक साइक्लिस कीटो फॉर्म, जो कि टॉटोमेरिज्म के द्वारा इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट होती रहती है। हम चाहें तो यहाँ लिख भी सकते हैं इनॉल फॉर्म, ठीक। कीटो फॉर्म इनॉल फॉर्म में क्या हो रही है, कन्वर्ट हो रही है, और ये हमको क्या मिल रहा है, फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन मिल रहा है। Now this four hydroxy coumarin को हमने किताबों में अगर आप देखेंगे तो इस फोर हाइड्रोक्सी काउमेरिन को सीधे हम बेंजल इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करके और warfarin बना लेंगे। तो आप सोचेंगे ये बना कैसे, तो ये Mechanism चाहे तो आप समझने के लिए है, आप सीधे भी लिख सकते हैं, इस, इसको इसके साथ लिखिए और ये बना दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। लेकिन Mechanism आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर कोई भी बेस लेते हैं हम लोग, ये बेस क्या करेगा, यहाँ से हाइड्रोजन को निकालेगा, पानी बनाएगा थोड़ी देर के लिए, यहाँ पे आएगा नेगेटिव चार्ज, ये अटैक करेगा हमारे बेंजो, बेंजल इलेक्ट्रॉन के ऊपर, और ये बेंजल इलेक्ट्रॉन के ऊपर जब अटैक करेगा तो ये कार्बन पे अटैक करेगा, this double bond will be shifted between this carbon and this carbon, ये ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, क्योंकि ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। ये जो बॉन्ड ब्रेक करते हैं, जो शिफ्टिंग करते हैं, ये हम इलेक्ट्रॉन के शिफ्टिंग दिखा रहे होते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा तो इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या आएगा, निगेटिव चार्ज, जो कि आपने कॉमन केमिस्ट्री में जरूर पढ़ी होगी। अगर किसी को नहीं आ रहा है तो वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो लेक्चर्स पहले अपलोड हैं उसको देख ले तो उसको थोड़ा क्लियर हो जाएगा। तो अब इसके बाद वापस से ये ऑक्सीजन ज़्यादा देर तक रहेगा नहीं, निगेटिव चार्ज लेकर के ये ट्रांसफर कर लेगा अपना कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में वह डबल बॉन्ड बनाएगा। तो ये जो टेम्परेरीली डबल बॉन्ड बन रहा था it will be break and इस कार्बन के ऊपर क्या आएगा, हमको निगेटिव चार्ज मिलेगा। नाउ ये निगेटिव चार्ज जो का, कार्बन जो है वो अटैक करेगा किसके ऊपर, न्यूक्लियोफाइल की तरह से काम करेगा, अटैक करेगा किसके ऊपर, हाइड्रोजन के ऊपर, जो पानी बनाया था हमने, और वहाँ से हाइड्रोजन ले लेगा, ओ एच माइनस अलग हो जाएगा। और फिर ये जो है हमको क्या मिल जाएगी, हमारी warfarin ड्रग मिल जाएगी, जहाँ पर ये कार्बन के ऊपर दो हाइड्रोजन जो हमको दिखाई दे रहा है। तो ये था synthesis of warfarin. अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस की। warfarin या anticoagulants या ओरल anticoagulants को हम लोग देते काहे के लिए, क्योंकि वो प्रिवेंट करते हैं डीप वेन थ्रोम्बोसिस या कोरोनरी आर्टरी के जो थ्रोम्बोसिस। थ्रोम्बोसिस का मतलब है कि क्लॉट बन जाए वेन्स के अंदर, कोरोनरी आर्टरीज के अंदर, उसको रोकने के लिए, उसका प्रिवेंशन करने के लिए या उसका ट्रीटमेंट करने के लिए, ठीक है, उसका प्रयोग जो है हम लोग करते हैं। इसके साथ ही साथ कुछ अनस्टेबल एंजाइमा वगैरह में भी करते हैं, because thrombosis अगर होगी यानी कि क्लॉटिंग होगी तो एंजाइना पेक्टोरिस की भी कंडीशन हो सकती है, तो उसको भी रोकने के लिए जो है anticoagulants का प्रयोग करते हैं। इसके साथ ही साथ कुछ सर्जिकल प्रोसीजर्स होते हैं जहाँ पर हमें मालूम है कि हम सर्जरी कर रहे हैं तो ब्लड, क्योंकि आप चीर फाड़ करेंगे तो ब्लड क्लॉटिंग हो सकती है और उस ब्लड क्लॉटिंग की वजह से जो स्ट्रोक है वो आ सकता है आर्टिकल फाइब्रिलेशन में, उसको रोकने के लिए भी हम लोग जो है anticoagulants का प्रयोग करते हैं। उनको इंजेक्शन वगैरह दे दिया जाता है ताकि जो है कोगुलेशन जो है ब्लड कोगुलेशन फैक्टर जो है वो ना बने और कोगुलेशन जो है वो लेट हो, तब तक वो ऑपरेशन करके अपना निकल जाए। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने एंटीकोगुलेंट एजेंट क्या होते हैं उनको समझा, उनके classification को देखा, सिंथेसिस का थोड़ा सा Mechanism के तहत मैं बताया, मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है जब आ, मुझे लगता है कि समझाना नहीं चाहिए था, इसलिए थोड़ी सी बड़ी वीडियो बन गई, सॉरी, और थोड़ा सा यूजेस। तो अगर आपको पसंद आया video तो इसे पसंद कीजिए, हाँ, मतलब लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए। इसका PDF का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।